तो Huawei ने launch कर दिया है the fastest 5G smartphone on a planet Huawei Mate X जिसमें हमें कई सारे नए-नए और कमाल के features देखने को मिलते हैं और जिनके वारे में बात करेंगे हम इस वीडियो में तो let's go तो ये Huawei का badge-less foldable smartphone है जिसे हम use कर सकते हैं smartphone और tablet दोनों ही तरह से जहाँ पर बात कर लिजा है smartphone के display की तो इसमें हमें 2 display देखने को मिलती है जहाँ पर 6.6 inches की 2K main display और unfold करने के बाद में 8 inches की 2K display इसमें हमें देखने को मिलती है जहाँ पर इसके back side में camera setup के नीचे release की दी गई है जिसे press करने के बाद में phone हो जाता है unfold और जहाँ पर no notch, no punch hole, सिर्फ soft display हमें देखने को मिलती है जहाँ पर हम multi tasking कर सकते हैं आसानी से इस smartphone में बहीं बात करें इस smartphone में camera setup की तो Leica triple camera setup देखने को मिलता है जहाँ पर main camera 40 megapixel का wide angle lens दूसरा ultra wide angle lens देखने को मिलता है 16 megapixel का और तीसरा 8 megapixel का telephoto lens दिया गया है जहाँ पर dual LED flash भी देखने को मिलती है इसके back panel पर बहीं पर इसमें हमें एक नया feature देखने को मिलता है mirror mode के नाम से जहाँ परा final photo capture करने से पहले preview देख पाएंगे इस smartphone की दूसरी display में बात करें फोन में selfie camera की तो इसका जो main यान की rear camera setup है उसे यहाँ भी यूज़ कर पाएंगे selfie camera की तरह phone को पलट कर यूज़ कर सकते हैं अब बैटरी की बात करें तो phone में दो बैटरी देखने को मिलती है जहाँ पर दोनों कुल मलाकर 4500 mAh की capacity के साथ में आती है जिसके साथ में हमें देखने को मिलता है Wellong 5000 modem का support जो इस smartphone को fastest 5G smartphone on a planet बनाता है यानि कि आप इस smartphone से 4.6 GB per second की speed से अपनी files को download कर पाएंगे ऐसा company का कहना है इसके अलावा इसमें हमें 45Z antennas देखने को मिलते हैं smartphone में जो इस smartphone को 5Z networks connecting में help करेंगे इसके अलावा बात करें smartphone के stories variants की तो फिलाल एक ही launch YRGB RAM के साथ में 512 GB in wilt stories जो की 256 GB तक expendable होगा micro SD card की help से लेकिन इस smartphone में हमें सिर्फ single SIM support देखने को मिलता है यान की nano SIM card का use कर पाएंगे बागी बात करें phone के देहने side की तो बहाँ पर आपको power button integrated with fingerprint scanner देखने को मिलता है इसके उपर की side में हमें देखने को मिलते है volume buttons इसके अलावा smartphone को आप आसानी से phone और tablet मतलब जो आपकी इच्छा गए वैसे यूज़ कर सकते हैं तो ये एक नई चीज़ है Huawei की तरफ से जो की उसने पेश्ट की है दुनिया के सामने बागी कीमत की बात करें तो फुलाल ये smartphone launch हुआ है चाहिना में जहां पर इसकी कीमत है काफी तगली है मतलब एक लाग सतरह जार रुपे की कीमत में smartphone launch हुआ है और हिंदुस्तान की बात करें तो सूत्रों के हिसाब से अगली साल यान की सन 2020 के starting तक आने की उमेद है हिंदुस्तान में फुलाल officially अभी कोई confirm ने हुआ है तो यही सारा सबकुस्ताइस smartphone के बारे में आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आई होगी अगर आपका कुई सवाल है सजेशन है तो जरूर दरशा है अपने इच्छा को comment section में तो फुला वाद वाद वै कि अगरी मच्च